TakuliAutotalks की एक और नई वीडियो में दोस्तों आप सभी लोगों का फिर से स्वागत है। तो दोस्तों मेरा नाम है हिमांशु और आज आपके लिए लेके आए हैं एक सीएनजी पिकअप और काफ़ी अच्छे खासे जो है ऑफर के साथ में मिल रहा है, इसमें डिस्काउंट भी काफ़ी अच्छा चल रहा है। तो डिटेल में जानेंगे आज की वीडियो में हम बोलेरो मैक्सी ट्रक प्लस इस सीएनजी पिकअप के बारे में, क्या पेलोड है, क्या इंजन की पावर, क्या टॉर्क, सीएनजी की जो है जो सिलेंडर्स की कैपेसिटी क्या मिल रही है, तो ये सब जानते हैं। सबसे पहले आपको प्राइस में बता देता हूँ कितने तक का डिस्काउंट मिल सकता है, वो भी ज़रा मैं आपको बताऊंगा। बाकी सबसे पहले एक्स शोरूम की अगर मैं बात करूँ तो ये जो है Bolero maxi truck plus CNG, इसकी एक्स शोरूम जो रहती है आठ लाख नौ हज़ार रुपये रहती है और ऑन रोड जाते आते ये आपका आठ लाख छिहत्तर हज़ार रुपये का देखने को मिल जाता है। और इस पर अभी के टाइम में ना नब्बे से एक लाख तक का डिस्काउंट जो है आपको देखने को मिलेगा अगर आप उत्तराखंड से लेते हैं। नंबर नीचे दिए गए हैं, वहाँ से डिटेल में जान सकते हैं क्या ऑफ़र है, क्या कैसे मिल रहा है। एक्सचेंज पे भी लगभग लगभग पंद्रह हज़ार रुपये का आपको और डिस्काउंट मिल सकता है, एक लाख प्लस वो अलग है। तो ये सारा कुछ देखो डिस्काउंट के बारे में जानने के लिए नंबर नीचे दिए गए हैं, वहाँ से एक बार आप डिटेल में पता कर सकते हैं। बाकी इसकी टेक्निकल स्पेसिफिकेशन क्या पेलोड है वो मैं आपको मैं बताऊंगा, ठीक है। तो फटाफट से बात करते हैं। सबसे पहले जैसा फ्रंट लुक देखते हैं आप, नॉर्मली जैसी बोलेरो आती है वैसा लुक तो मिलता ही है, क्योंकि देखो नाम ही बोलेरो जुड़ गया है, बोलेरो मैक्सी ट्रक प्लस। तो यहाँ जैसी आप देखते हैं तो आपको क्रोम का वर्क कहीं नहीं मिलता, ये पूरा आपको वाइट कलर की ग्रिल मिलती है, ये पूरा जो है हार्ड प्लास्टिक में मिलेगा, ये महिंद्रा का लोगो। यहाँ पे आपको जो है नॉर्मल हेलोजन हेडलैम्प्स देखने को मिलती है। यहाँ पे यहाँ पे इंडिकेटर रहेंगी, यहाँ पर साइड में आपके जो है यहाँ पर यहाँ पे भी लैंप दे रखे हैं। ये रहता है जो है इसका एकदम जो है, ऐसा नहीं है कि ये भी जो है प्लास्टिक में दे दिया, ये एकदम लोहे में आपको जो है बम्पर यहाँ पर मिल जाता है देखने को। रिफ्लेक्टर्स प्रॉपर यूज़ किए गए हैं और यहाँ पे फॉग लैंप्स लगवाना चाहें वो तो आप जो है लगवा सकते हैं अपनी जो है यूज़ के अकॉर्डिंग। तो ऐसा रहता है इसका पूरा फ्रंट प्रोफाइल। जैसे ही आप साइड प्रोफाइल की ओर आएंगे, साइड से आप देखते हैं तो साइड से ऐसी कुछ रहती है इसकी प्रोफाइल। अभी डायमेंशन की भी बात करेंगे, पीछे की जो लोड बॉडी है उसकी क्या डायमेंशन रहती है। सबसे पहले अगर पिकअप की डायमेंशन की बात करूं, अच्छा खासा जो है लेंथ का 4925 mm की इसकी पूरी लेंथ रहती है और 1825 mm की इसकी पूरी हाइट रहेगी। तो हाइट में भी कोई दिक्कत नहीं आने वाली है, ड्राइवर अच्छी खासी हाइट का है तो आराम से इसे जो चला सकता है। वहीं अगर विड्थ की बात करें तो 1700 mm की इसकी पूरी विड्थ चौड़ाई रहती है। फ्रंट में आपको जो है दो वाइपर, दो वॉशर यूनिट डेडिकेटेड मिलेंगी। साइड से जैसी देखते हैं तो साइड में आपको जो है ओ आर वी एम से ही ब्लैक कलर के मैट में दिए जाते हैं, जो कि नॉर्मली हाथ से ही एडजस्ट एडजस्ट करने पड़ेंगे। बोलेरो मैक्सी ट्रक प्लस की आपको स्टिकरिंग यहाँ पे मिलेगी, साइड में इंडिकेटर्स यहाँ रहेंगे, साइड फुट स्टेप यहाँ पे दिया गया है जो कि यहाँ से इन आउट आप आराम से कर सकते हैं।
टायर प्रोफाइल जो है जेके का टायर रहता है आर फिफ्टीन का, काफ़ी बड़ी आपको जो है वाइड सी जो है साइड प्रोफाइल जो है इसकी देखने को मिलती है, जो कि काफ़ी नॉर्मली जो है यहाँ पर रहता है कॉमर्शियल व्हीकल में काफ़ी चौड़ी साइड वॉल, जो कि अच्छा खासा लोड आराम से कैरी कर सकें ये टायर आराम से। यहाँ पे आपका जो है सिल्वर कलर का स्टील रिम दिया जाता है, फ्रंट में डिस्क, रियर में ड्रम रहेंगी। अभी पेलोड की बात करूंगा, पीछे का साइज क्या रहता है उसकी भी बात करेंगे। सबसे पहले सस्पेंशन की बात करें तो सस्पेंशन जो है इसमें वही कमानी पट्टे वाले आपको मिल रहे हैं, जो कि लीफ स्प्रिंग रहते हैं। फ्रंट में जो है यहाँ पर आपके जो है नंबर ऑफ लीव्स जो यहाँ पे जो रहती हैं वो सात के आसपास रहेंगी। और यहाँ पे हाइड्रोलिक शॉक एब्जॉर्बर भी यहाँ पर दिया गया है। रियर की बात करें, रियर के जो है, क्योंकि देखो लोड तो पीछे ही आता है ना अच्छा खासा, तो रियर के पट्टे काफ़ी आपको जो है थिकनेस काफ़ी अच्छी खासी इनकी देखने को मिल जाती है। तो ये टोटल छः रहते हैं, लेकिन नीचे के काफ़ी ज़्यादा अच्छी खासी जो है थिकनेस के दिए गए हैं। और अब मेन चीज़ जो रहती है लोड बॉडी, पीछे की बॉडी का साइज़ क्या है, तो साइज़ की अगर मैं बात करूं ओवरऑल जो लेंथ रहती है 8.2, 8 फीट 2 इंच की पूरी लेंथ रहेगी लंबाई में। और जो है चौड़ाई जो रहती है 5 फुट 4 इंच की पूरी जो है चौड़ाई रहेगी। तो आराम से इसे जो है ऊपर हाइट बढ़वाना चाहें, जो कि नॉर्मली बढ़वाते ही हैं तभी काम हो पाता है, तो अच्छा खासा जो है साइज इसका बन जाता है। यहाँ से हुक्स भी दिए गए हैं, प्रॉपर कुछ बांधना हो वो आप जो है यहाँ से आराम से जो है बांध सकते हैं। और साइड से आप देखेंगे यहाँ पर दो रिवर्स पार्किंग सेंसर पीछे जो है गाइड करने के लिए, बैक करने के लिए मिल जाते हैं। साथ ही साथ रिफ्लेक्टर टेप का प्रॉपर यूज किया गया है। और साथ ही साथ पीछे ये आपको देखने को मिलेगा इसका स्पेयर व्हील, यहीं से आपको जो है इसे एक्सेस करना है जब भी इसकी जो है ज़रूरत पड़ेगी आपको। अब जैसी ऐसी साइड्स की ओर आएंगे तो मेन सीएनजी, तो सीएनजी का जो है वो यहाँ रहता है, इसको आपको जो है यहाँ से भरवाना पड़ेगा। प्रेशर यहाँ पे गेज दिया गया है, प्रेशर प्रॉपर कितना जो है अभी प्रेशर की गैस अभी सी एन जी जो है सिलेंडर्स में है। अब कैपेसिटी की बात रहती ना, तो इसमें जो है आपको 150 लीटर की जो है सीएनजी टैंक की कैपेसिटी मिल जाती है। तो दो सीएनजी टैंक रहते हैं पिचहत्तर पिचहत्तर जो है लीटर के। ऑन केजी में बात करूँ तो लगभग लगभग ये जो है चौदह से साढ़े चौदह के जी के एक एक सिलेंडर है, मतलब वही अट्ठाईस उनतीस के जी की जो है यहाँ पर सीएनजी टैंकों की कैपेसिटी रहती है। लगभग मान के चलिए पच्चीस के जी तो गैस इसमें आसानी से आ जाएगी। अब मेन माइलेज का रहता है, तो माइलेज से पहले मैं इसकी जो है पेलोड कैपेसिटी आपको बताता हूँ। तो इसकी जो पेलोड रहती है ना वो आपको जो है देखने को मिलेगी 1150 केजी की, तो मतलब साढ़े ग्यारह कुंटल आप इसमें जो है जो सामान है वो जो है ले जा सकते हैं, मतलब 1.1 टन की जो है इसकी पेलोड रहती है। अब पेलोड के हिसाब से ग्रॉस व्हीकल की जो है बात करें तो इसका जो है जी वी डब्ल्यू वही सत्ताईस सौ पैंतालीस के जी का रहता है, जो कि मतलब तीन हज़ार से नीचे ही रहता है, तो परमिट की इसमें कोई ज़्यादा ज़रूरत रहेगी नहीं। अब सीएनजी में माइलेज की बात करें तो लोड के हिसाब से माइलेज लगभग मान के चलिए वही ऑन हाईवे आपको इसमें सीएनजी रहता है, थोड़ा माइलेज तो इम्प्रूवमेंट रहेगा ही इसमें, तो लगभग लगभग इसमें सोलह से अट्ठारह के आसपास मिल सकता है। अब डिपेंड करता है चलाते कैसे हैं, कुछ ड्रॉप ऊपर नीचे हो सकता है माइलेज का, बाकी वो तो आपके चलाने पे ही डिपेंड करेगा। तो ये इसके सीएनजी टैंक रहते हैं, वही साढ़े चौदह चौदह के जी के दो यहाँ पर दिए गए हैं। अब ज़रा यहाँ से चलें, इंजन की बात करते हैं मेन। अब इंजन वे की ओर चलता हूँ मैं। तो ये रहता है इसका 2523 सीसी का फोर सिलेंडर वाला सीएनजी इंजन, जो कि सिर्फ सीएनजी में ही जो है, मतलब ऐसा नहीं है कि ये डीजल खत जो है सीएनजी ख़त्म हो जाए डीजल में चला लो, ऐसा तो मतलब अभी फ़िलहाल कोई भी गाड़ी नहीं आती है। पेट्रोल सीएनजी वाली आती है, बाईफ्यूल वाली, लेकिन ये बाईफ्यूल वाला नहीं है, सिर्फ सीएनजी वाला है। पावर आउटपुट की बात करूँ तो ये 2.5 लीटर का जो है यहाँ पे इंजन पावर जो प्रोड्यूस करता है सीएनजी में 70 हॉर्स पावर, 181, 181 जो है न्यूटन मीटर टॉर्क के साथ में। तो ये पूरा जो है इसका पूरा आपको असेंबली देखने को मिलेगी। ये इसका जो है पूरा एयर फिल्टर, ये बीच में इंजन, तो 70 हॉर्स पावर एक सौ इक्यासी न्यूटन मीटर टॉर्क के साथ में जनरेट करने वाला इस bolero CNG pickup में इंजन है। अब ज़रा इंटीरियर में बात करें, नॉर्मल आपको जो है यहाँ पर विंडो अप एंड डाउन का मिल जाता है, ये सारा कुछ हार्ड प्लास्टिक में मिल रहा है। और यहाँ से आप देखें तो ये आपको जो है इस तरीके से जो सीटें हैं आपको जो है नॉर्मल रैक्सीन में दी जाती है, लेकिन सिंगल सिंगल में दे रखी है, उधर भी सिंगल इधर भी सिंगल। यार ये नॉर्मल जो इनके पिकअप में आती है ना एकदम फैब्रिक में सीटें वैसी दे देते तो मज़ा ही आ जाता, क्योंकि वहाँ थोड़ा बीच में गैप कम होता है तो सोने की दिक्कत इतनी नहीं आती है, कभी आराम करना चाहे थक थक आके। ये इसका हैंड ब्रेक है और ये हेडलाइट की बीम एडजस्ट करेंगे आप। और साथ ही साथ अब चले इसके इंटीरियर सेक्शन की ओर और, यहाँ पे चेक करते हैं फटाफट से स्टीयरिंग जो है इसका पावर स्टीयरिंग है या नहीं है वो चेक करते हैं। तो यहाँ पर अब जो है ऐसा रहता है इसका पूरा इंटीरियर, अगर आप देखेंगे तो। स्टार्ट अगर मैं इसे करता हूँ तभी जो है इसका पता लगेगा। तो स्टार्ट हो गया है, मतलब ऐसा नहीं है कि बहुत लंबा सेल्फ ले रहा हो ये, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। लेकिन स्टीयरिंग की बात करूं तो पावर स्टीयरिंग ही आपको इसमें देखने को मिलेगा, तो ऐसा कुछ स्टीयरिंग रहता है। और साउंड आप सुन ही रहे हैं इस सीएनजी इंजन की। थोड़ा और रेव करूं रेव करने पे ये थोड़ा वाइब्रेट होता है। बाकी मेन देखो कॉमर्शियल वाले तो कैसे ना कैसे एडजस्ट कर, कर ही लेते हैं, इतना कंफर्ट उन्हें चाहिए नहीं होता। मेन पेलोड चाहिए होती है, सस्पेंशन कैसा है, इंजन कैसा है, वो देखते हैं वो। अब सी एन जी की लाइट यहाँ पर आपको ब्लिंक होते हुए देखने को मिलेगी। यहाँ पर नॉर्मल जो है इंजन चेक लाइट, बैटरी की और जो है ऑयल की 140 की मैक्सिमम स्पीड के साथ में स्पीडोमीटर है ये। और यहाँ पर इसका ट्रिप नीचे, ऊपर आपका जो है सी एन जी का, नीचे टेम्परेचर का, ये सारा कुछ देखने को मिलेगा। हैजार्ड लाइट का स्विच ये है, एक 12 वोल्ट का सॉकेट यहाँ पर दिया गया है कुछ चार्ज करने के लिए। बाकी यहाँ पे ग्लोव बॉक्स का नॉर्मल साइज, ऊपर आपको नॉर्मल I R V M यहाँ पर जो है सनवाइज़र, यहाँ पे भी सनवाइज़र टिकट होल्डर के साथ में रहेगा। तो ये रहता है पूरा इसका इंटीरियर। यहाँ से आप पीछे बॉटल रख सकते हैं और फायर बुझाने का सिस्टम ये पूरा यहाँ पर दिया गया है, जो कि पाउडर टाइप में है क्योंकि गैस में पाउडर टाइप का यूज़ होता होगा। और यहाँ पे ये लैंप दे रखी है और यहाँ पे आपको नॉर्मल पीछे की विंड स्क्रीन देखने को मिलेगी, रियर वाली, विदाउट एडजस्टमेंट वाली है, स्लाइड वाली नहीं है ये। तो ऐसी है ये बोलेरो मैक्सी सीएनजी जो है आपकी पिकअप, जो कि डिस्काउंट पे काफ़ी अच्छा, एक लाख का डिस्काउंट यार बहुत होता है। एक बार आप कॉल करके कंफर्म कर लो अगर आपको चाहिए। उत्तराखंड से हैं तब तो और बढ़िया चीज़ है। बाकी अदर स्टेट में भी अगर ये आपको उत्तराखंड से मिल जाता है इसी डिस्काउंट पे तब तो और अच्छी बात है। नंबर दिए गए हैं, वहाँ से आप जो है कांटेक्ट कर सकते हैं। तो यही थी आज की वीडियो दोस्तों बोलेरो मैक्सी ट्रक प्लस के बारे में। वीडियो पसंद आई ज़रूर बताएं कमेंट सेक्शन में। मिलते हैं एक और ऐसी नई वीडियो के साथ में।